साथियों, अभी आपने जी नागार्जुना को सुना। चलिए अब मैं आपको ले चलती हूँ NROER के प्लेटफॉर्म पे, जहां हम देखेंगे कि CGOER के प्लेटफॉर्म तक कैसे पहुंचा जा सकता है और उसमें उपलब्ध विभिन्न विषयों के डिजिटल कंटेंट को कैसे देखा जा सकता है। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले आपको इंटरनेट पर एक ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे यहाँ पर मैंने गूगल ब्राउज़र ओपन किया है। अब URL में टाइप करना है H T T P colon double slash N R O E R dot G O V dot in. Enter button पर प्रेस करिए। अब हमें रिपोजिटरी वर्कस्पेस दो ऑप्शन दिख रहे हैं। अब हमें वर्कस्पेस पर क्लिक करना है। इसके बाद स्टेट पार्टनर पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दिख रहा है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ पर आपको क्लिक करना है। ये है CGOER का प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म पे यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बहुत सारे विषय यहाँ पर दिख रहे हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। चलिए इनमें से हम एक विषय को चुनते हैं। जैसे यहाँ पर मैं केमिस्ट्री चुन रही हूँ, इस पर क्लिक करिए। इस केमिस्ट्री में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं। चलिए मैं इसमें से एक पीएच स्केल टॉपिक को चूज़ करती हूँ। इस पर क्लिक करना है। पीएच स्केल, पीएच के बारे में तो आपने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट स्कूल में कराए होंगे। पीएच एक ऐसा पैमाना है जिसकी सहायता से किसी भी विलयन की अम्लीयता और क्षारीयता का हम पता कर सकते हैं, जिसके लिए हमें पीएच इंडिकेटर की आवश्यकता होती है। उसे हम विलयन में डुबाते हैं और फिर उसका पीएच मान ज्ञात करते हैं। तो चलिए इसे हम एक सिमुलेशन से समझते हैं। यहाँ पर एक सिमुलेशन जो कि एक डिजिटल एक्टिविटी है ये दी हुई है, इससे हम पीएच मान निकालेंगे। जैसे यहाँ पर एक टैंक दिया हुआ है, सबसे पहले इसको खाली करना है। इस टैंक में एक निकास नली लगी हुई है और इस टैंक में हम क्या करेंगे, सैंपल को डालेंगे और उसका पीएच मान निकालेंगे। चलिए यहाँ पर सैंपल की सूची दी हुई है, इसमें से मैं ब्लड सैंपल को चूज़ करती हूँ। अब ब्लड को इसमें मैंने डाला, अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। अब ये जो पीएच इंडिकेटर दिख रहा है, इस पीएच इंडिकेटर को इसमें डुबाना है। अब हम देख सकते हैं कि पीएच मान यहाँ पर निकल गया। इसका पीएच मान सात से ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब ये क्षारीय प्रकृति को बता रहा है। चलिए हम इसको खाली करते हैं और दूसरा सैंपल लेकर देखते हैं। आ, अब मैं दूसरा सैंपल ले रही हूँ, मिल्क। मिल्क को यहाँ पर ले रही हूँ। मिल्क को इस टंकी में भरना है, थोड़ा सा पानी फिर से ऐड करेंगे।
अब इस पीएच इंडिकेटर को इसमें डुबाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पीएच मान आ रहा है। इसका पीएच मान सात से कम आ रहा है। इसका मतलब ये दूध की अम्लीय प्रकृति को बता रहा है। तो इस प्रकार सिमुलेशन की सहायता से हमने पीएच निकाला। ऐसे बहुत सारे कंटेंट इस प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है जिसे आप देख सकते हैं। इसके लिए हमें गैलरी ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो गैलरी पर यहाँ पर मैं क्लिक कर रही हूँ। अब इसे ई लाइब्रेरी पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ढेरों कंटेंट्स यहाँ पर उपलब्ध है, जिसमें बहुत सारे इमेजेस भी हैं, वीडियो भी है, सिमुलेशन है, एनिमेशन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार हमारे छत्तीसगढ़ साथियों के द्वारा बनाए गए रिसोर्सेज को देखा। इसका उपयोग आप स्वयं के लिए भी कर सकते हैं और कक्षा अध्यापन में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर आप भी इस प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपको भी अपने स्वयं के कंटेंट बनाकर तैयार करना होगा और इस नेशनल प्लेटफॉर्म पर अपलोड करना होगा। तब आप NROER में अपने कंटेंट को देख सकते हैं। अब इसे कैसे अपलोड करना है और कंटेंट को कैसे बनाना है, इसे जानने के लिए हम देखते हैं अगले वीडियो में।